हेलो फ्रेंड्स, मैं सचिन आप सभी का यूट्यूब चैनल pkssachin में स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि मैंने दो तीन दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि पाँच सेकंड में आप किसी भी रूट की सभी ट्रेनों में एक साथ Availability कैसे चेक कर सकते हैं, चाहे वो जनरल कोटे में हो या तत्काल कोटे में। मगर मैंने देखा कि कुछ लोगों को मोबाइल से सर्च करने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो मैंने इसलिए ये वीडियो बनाया है। इसमें आपको कहाँ कहाँ कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है वो मैं आपको विस्तार से बताने की कोशिश करूँगा, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपने यूट्यूब चैनल pkssachin को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। जब आप सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करेंगे तो उसके बगल में एक बेल का आइकन दिखाई पड़ेगा, उस बेल के आइकन पर क्लिक करें। फिर आपको एक मैसेज आएगा, वहाँ सेंड मी ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके सेव कर दें। अगर आपने मोबाइल पर वीडियो को ओपन किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, फिर उसके बगल में बेल के आइकन पर क्लिक कर दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन पर क्लिक करना ना भूलें। आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा ऐसी यूजफुल वीडियो आपके लिए बनाता रहूं। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था ई रेल डॉट इन पर आप कैसे Availability चेक कर सकते हैं। आप चाहें तो उसके लिए एंड्रॉयड की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड की एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर को ओपन करिए, वहाँ पे टाइप करिए ई रेल डॉट इन। यहाँ आप देख रहे हैं मुझे सबसे ऊपर ई रेल डॉट इन की एप्लीकेशन दिखाई दे रही है, Indian railway P N R inquiry and live. इस पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लीजिए। फिर आप एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। यहाँ आप देख रहे हैं ऊपर से चौथा ऑप्शन दिखा रहा है ट्रेन बिटवीन स्टेशन सीट्स, इसको क्लिक करके ओपन कर लीजिए। फिर आपको फ्रॉम से टू स्टेशन में आपको जहाँ से जहाँ तक जाना हो वो स्टेशन सेलेक्ट कर लीजिए। आप फ्रॉम और टू में अपना स्टेशन कोड या स्टेशन का नाम डाल के स्टेशन को सेलेक्ट करें। फिर शो ट्रेन्स पे क्लिक करें। यहाँ आपको सारी ट्रेनें दिखाने लगेंगी। आपको जो कोटा चाहिए वो कोटा सेलेक्ट कर लीजिए। आपको जिस डेट का देखना हो वो डेट सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं यहाँ सोलह तारीख को सेलेक्ट करके ट्रेन सर्च करता हूँ तो कुछ बॉक्स बन के आते हैं, उनके ऊपर कुछ नंबर लिखा है। ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर या येलो कलर के बॉक्स हैं। ऑरेंज का मतलब ये है कि उतनी वेटिंग चल रही है, ग्रीन का मतलब कि उतनी अवेलेबल है और येलो कलर का बॉक्स है तो उतना आरएसी चल रहा है। मगर मैंने जो डेट सेलेक्ट किया था उस डेट के नीचे गेट लिख के आ रहा है और उसके आगे भी तीन चार दिन की डेट पे गेट लिख के आ रहा है, तो मुझे उस दिन की Availability शो नहीं हो रही है। तो इसके लिए मैं दूसरा ऑप्शन यूज़ करूँगा जिससे मैं इसको देख सकता हूँ। हो सकता है आपने जो डेट सेलेक्ट की हो कभी-कभी उस डेट के नीचे बॉक्स बन के आए और उसमें वहाँ वेटिंग या अवेलेबल और आरएसी की वैल्यू दिखाए, मगर कभी-कभी अगर ये नहीं आए तो मैं आपको दूसरा ऑप्शन बता रहा हूँ, आप उस ऑप्शन का यूज़ करके इसको देख सकते हैं।
दरअसल ऐसी प्रॉब्लम कई सॉफ्टवेयरों में आ सकती है। दरअसल होता यह है कि एंड्रॉयड का वर्जन और सॉफ्टवेयर के वर्जन में कुछ मिसमैच हो जाए तो वो सपोर्ट नहीं करता, या आप गूगल क्रोम में ओपन कर रहे हैं या फायरफॉक्स में ओपन कर रहे हैं, कभी फायरफॉक्स में ठीक चले और क्रोम पे सही नहीं चले, कोई चीज़ क्रोम पे सही चल रही है तो फायरफॉक्स पे ठीक नहीं चल रही, इंटरनेट एक्सप्लोरर पे ठीक नहीं चल रही, ये प्रॉब्लम अक्सर आती है। जैसे अब हम फायरफॉक्स को ओपन करके उसमें ई रेल डॉट इन की वेबसाइट ओपन करके Availability चेक करेंगे तो उसमें शो कर रही है कि नहीं कर रही। जब फायरफॉक्स पे वेबसाइट ओपन हो जाए तब आपको एक ऑप्शन आएगा टैबलेट एंड मोबाइल व्यू, उस पर क्लिक करिए। फिर एक विंडो ओपन होगी, आपको फ्रॉम और टू लिखा होगा, आपको जहाँ से जहाँ तक जाना हो उस पर क्लिक करके अपना स्टेशन कोड या स्टेशन का नाम डाल के स्टेशन सेलेक्ट करें। फिर स्टेशन सेलेक्ट करने के बाद आप फाइंड बटन पर क्लिक करें। आपको यहाँ उस रूट की सभी ट्रेनें दिखाई देने लगेंगी। आपको जिस तारीख को जाना हो वो तारीख को सिलेक्ट कर लीजिए। आपको जो कोटा चाहिए जनरल या तत्काल, उस पर क्लिक करके आप कोटा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं आपने 16 तारीख सेलेक्ट किया था तो 16 फरवरी के आगे कितनी वेटिंग या आरएसी चल रही है आपको वो वैल्यू दिखाई दे रही है। जैसे अब मैं जनरल पर क्लिक करके तत्काल कोटा सेलेक्ट कर लेता हूँ तो तत्काल कोटे में क्या वैल्यू चल रही है वेटिंग और आरएसी की, वो मुझे दिखाई देने लगी। मगर यहाँ आप देख रहे हैं मैंने जैसे 16 फरवरी सेलेक्ट किया था, मुझे सिर्फ उसी तारीख की वैल्यू दिखा रही है कि कितनी वेटिंग चल रही है और आरएसी है। तो मैं ऊपर से टैप करके रोटेशन व्यू में सेलेक्ट करके मोबाइल को फ्लिप कर लूँगा तो ये मुझे अब लार्ज स्केल में दिखाई देने लगेगा। यहाँ मुझे अब आगे की कई तारीख की वेटिंग और आरएसी दिखाई दे रही है। आप यहाँ पे भी जो आपको कोटा चाहिए या स्लीपर या थर्ड एसी, आप यहाँ चेंज करके वो वैल्यू देख सकते हैं। यहाँ पे ग्रीन बॉक्स के ऊपर लिखे नंबर का मतलब है उतनी अवेलेबल है। अगर पिंक के ऊपर नंबर लिखा है तो उतनी वेटिंग चल रही है, अगर येलो के ऊपर नंबर लिखा है तो उतनी आरएसी है।
जैसे अब हम ई रेल डॉट इन को क्रोम पे ओपन करके देखते हैं कि उसमें वैल्यू सर्च होती है कि नहीं होती। हम यहाँ फ्रॉम और टू स्टेशन से हमको जो स्टेशन सेलेक्ट करना हो वो स्टेशन सेलेक्ट करते हैं, तो मुझे स्टेशन सेलेक्ट नहीं हो रहा है। तो अब मैं स्टेशन सेलेक्ट करने के लिए एक स्पेस देता हूँ, फिर बैक स्पेस करता हूँ तो मुझे वो स्टेशन फाइंड हो जाता है। ये प्रॉब्लम क्रोम में आ रही थी, तो इसके लिए किसी ने कमेंट किया था कि स्टेशन सेलेक्ट नहीं हो रहा है, तो मैंने उसके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपके साथ किसी और वेबसाइट में भी ये प्रॉब्लम कभी आ जाए तो आप कोशिश करिएगा, आप किसी और ब्राउज़र में फायरफॉक्स या एक्सप्लोरर में इसको ओपन करने की कोशिश करिएगा, हो सकता है उसमें वो वेबसाइट सही फंक्शन में काम करे। जैसे आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ किसी तरह स्टेशन सेलेक्ट कर लिया और सर्च किया तो मुझे यहाँ ट्रेनें दिखाई देने लगी, मगर ये मैं जहाँ डेट चेंज करूँगा मैं वापस स्टेशन सेलेक्ट करने वाली विंडो पे आ जाता हूँ। तो आपने देखा मैंने ई रेल डॉट इन की एप्लीकेशन डाउनलोड करके भी Availability चेक करने की कोशिश किया, मगर मुझे एकदम एक्यूरेट वैल्यू नहीं आ रही थी। तो मैंने फायरफॉक्स का यूज़ किया, उसमें आप देख रहे हैं कि एकदम एक्यूरेट वैल्यू आ रही है। हो सकता है आपको ये प्रॉब्लम ना आ रही हो, ये एंड्रॉयड वर्जन, फायरफॉक्स वर्जन और क्रोम के वर्जन पर निर्भर करता है। अगर उनका वर्जन मैच नहीं करता है तो कभी-कभी ये प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आपको भी प्रॉब्लम आ रही हो तो आप कोशिश करिएगा फायरफॉक्स या क्रोम को अपडेट करें। उसको अपडेट करने के लिए आप प्ले स्टोर को ओपन करिएगा। आपको अगर क्रोम को अपडेट करना है तो क्रोम टाइप करके सर्च करिएगा, आपकी एप्लीकेशन दिखाई देने लगेगी कि ये इंस्टॉल है आप पे। आप उस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपकी एप्लीकेशन अपडेट नहीं होगी तो वहाँ आपको अपडेट ऑप्शन आएगा, आप अपडेट में क्लिक करके एप्लीकेशन अपडेट कर लीजिएगा। जैसे आप देख रहे हैं कि फायरफॉक्स में वैल्यू सही आ रही है, मगर वहाँ पे मुझे सिर्फ एक ही दिन का दिखा रहा है वेटिंग और आरएसी। तो इसके लिए आप मोबाइल के रोटेशन व्यू को ऑन कर लीजिएगा और मोबाइल को रोटेट कर लीजिएगा, फिर आपको एक साथ आगे की कई डेट की वैल्यू दिखाई देने लगेगी। अपने मोबाइल में फायरफॉक्स को इंस्टॉल करने के लिए आप प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिएगा। वहाँ सर्च में आप फायरफॉक्स टाइप करके सर्च करिएगा, आपको फायरफॉक्स के कई वर्जन दिखाई देने लगेंगे। आप कोशिश करिएगा सबसे हाई रैंकिंग वाला वर्जन क्लिक करके इंस्टॉल कर लीजिए। फ्रेंड्स, मैंने टिकट बुकिंग से संबंधित और भी कई वीडियो अपलोड किए हैं, आप उसको भी ज़रूर देखिएगा, वो भी आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगी। फ्रेंड्स, अगर आपने यूट्यूब चैनल pkssachin को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इसमें मैं डेली ऐसे ही टेक्स्ट टिप्स अपडेट करता रहता हूँ जो आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगी। बाकी और वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके उन वीडियो को भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
और भी वीडियो देखने के लिए आप वीडियो के नीचे जो pkssachin लिखा है उस पर भी क्लिक कर सकते हैं। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो चैनल डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। आप यहाँ होम सेक्शन देख सकते हैं जिसमें अलग-अलग सेक्शन बने हुए हैं जिसमें वीडियो हैं। आप उस पर क्लिक करके भी वीडियो प्ले कर सकते हैं। नहीं तो वीडियो सेक्शन में आप सारी वीडियो को देख सकते हैं जो मैंने अपलोड की हुई हैं। आप इस पर भी वीडियो को प्ले कर सकते हैं। अगर आपको प्लेलिस्ट ओपन करनी है तो आप प्लेलिस्ट बटन पर क्लिक करिएगा, आपको अलग-अलग प्लेलिस्ट दिखाई पड़ेंगी जिसमें उसी से रिलेटेड वीडियो होंगी। आप उस पर क्लिक करके भी वीडियो प्ले कर सकते हैं।